दोस्तों अगर आपने गुल्ली गुल्ली और इवलनन का पार्ट 1 और पार्ट 2 अभी तक नहीं देखा है तो पहले आप जाकर पार्ट 1 और पार्ट 2 को देख ले वरना आपको ये स्टोरी पूरी तरीके समझ में नहीं आएगी लिंक के डिस्क्रिप्शन में है पिछले पार इवलनन को देख रहा है कि कही इवलनन उसके पास ना आ जाए लेकिन इवलनन तो यहां बुल्ली के मजे लेने में लगी हुई है और अपना बुल्ली इस बास से अंजान है लेकिन सौन इवलनन को देख लेता है और बुल्ली को इसारे से बताने की कोसिस करता है लेकिन कुछ भी समझ में नहीं आता, जैसे ही बुल्ली उपर की वर देखता है, तब इबलनन बुल्ली के उपर हमला कर देती है, इबलनन के मटकते हुए हतोड़े को देखकर सौन को गुस्सा आ जाता है, अब सौन इस हतोड़े से इबलनन के फोर देगा, बुल्ली को इबलनन से ग और क्या तोड़े का भी बाफ निकला, इस अतोड़े में इतना बजनों का सौन ने कभी नहीं सोचा था, फिर भी जैसे कैसे करकर सौन उस अतोड़े को कुई से भार की और कीच लेता है, तब ही इबलनन बुल्ली को धक्का देकर नीचे गिरा देती है, ये सब देखकर सौन तोड़ा उठाकर इबलनन के सर पर दे मारता है, तोड़े इबलनन को ये के अंदर जाकर गिरती है, और बुल्ली की लॉलिपॉप फूर जाती है, बुल्ली की ऐसी आला देखकर सौन फरन बुल्ली के पास जाता है, और बुल्ली से कहता है, बुल्ली फरन यहां से निकलो, वरना इवलनन मेरे भी गुलाब जामनों की चासनी निकाल देगी इवलनन के भार निकलने से पहला ही बुल्ली और सौन को भागते हुए देख लिया है और अब बुल्ली और सौन को मानने के लिए इवलनन अपने हतोड़े को यहाँ वाँ डूड रही है तब ही इवलनन को अपना हतोड़ा नीचे कोई की आड में रखा हुए दिख जाता है हतोड़े को देखते ही इवलनन हतोड़ा उठा कर सीधा भुल्ली की तरफ फेक कर मारती है भुल्ली हतोड़े को देखते ही नीचे जुग जाता है और हतोड़ा सीधा कबरिस्तान की गेट से जाका टकराता है हतोड़ा टकराने से कबरिस्तान का गेट अटक जाता है जो खोलने से भी नहीं खुलता इसके बाद स्वान बुल्ली से कहता है बुल्ली ये गेट तो खुलने का नामी नहीं ले रहा है अब हम बाहर के ऐसे जाएंगे सौन तुम इस दिवाल को पार करकर इस कबरिस्तान से बाहर निकलो और इस इवलनन का ध्यान अपनी तरफ करकर इस कबरिस्तान से दूल लेकर जाओ तब तक मैं इस कुवे के अंदर जाकर गुली को बाहर लेकर आता हूँ ठीक है बुली अपना कहकर सौन कुवे की तरफ देखता है तो सौन के वो सोड जाते हैं वो इवलनन उस कुवे से बाहर निकल कर सीधा बुली और सौन की तरफ आने लगती है इवलनन को देखकर बुली सीधा कबरे के पीछे जाकर छुप जाता है और अपना सौन कबरिस्तान की बाउंडरी के पास में आकर उस बाउंडरी पर चड़ जाता है इबलनन को पास में आता देख सौन जल्दी से उस बाउंडरी से उतर जाता है और अपनी भी कबरिस्तान की बाउंडरी से भार आ जाता है इबलनन सौन को पकड़ने के लिए कबरिस्तान से भार की तरफ जाने लगती है और अपने सौन को पीटर की गाड़ी देख जाती है जिससे वो इबलनन को इस कबरिस्तान से दूर लेकर जा सकता है यहां बुल्ली इबलनन को देखते ही गारी स्टार्ट करकर वहां से फरार हो जाता है इबलनन अपने हतोरे को उठा कर गेट कोल कर कबरिस्तान से भार आ जाती है इबलनन बुल्ली को तो नहीं पकड़ सकती लेकिन सौन अभी भी वहीं खड़े होकर पीटर की गाड़ी स्टार्ट करने में लगा हुआ है फिर सौन गाड़ी का पेट्रोल चेक करता है लेकिन गाड़ी के अंदर तो पेट्रोल ही नहीं है अब सौन कुछ कर भी तो नहीं सकता अभी सोन को स्कूटर की आवाज आती है और सोन पीछे पलट कर देखता है अरे ये क्या ये तो इवनन है अब इवनन बुल्ली के स्कूटर पर बैट कर सोन को पकड़ेगी बचे-पोचे पेट्रोल से फीटर की गाड़ी स्कार्ट हो जा दी है और अपना कोल इस गाड़ी को लेकर फराब हो जाता है यहाँ बुल्ली कबरिस्तान के पीछे चुपकर सब कुछ देख रहा होता है मौका देखकर बुल्ली वहाँ से बाहर निकलता है और सीधा कबरिस्तान के गेट की तरब जाने लगता है बाइक मिलने के बाद अपने स्वन को इवनन तो क्या पर एक 11 मुल्कों की फुलिस तक नहीं पकड़ सकती कबरिस्तान के गेट के पास महँचकर बुल्ली गुल्ली को बचाने के लिए सीधा उस पुराने कुगे की तरब जाने लगता है गेर वाली बाइल सौन को पहली बाद मिली थी इसलिए अपने सौन ने पीटर की गाड़ी से एक गुमधार स्टंड मारा जिसे देखकर इबलनन ने सूचा अगर उसने ये स्टंड नहीं मारा तो उसकी जात्की ना कड़ जाईगी लेकिन एक हाथ में अतोड़ा था और दूजरे आथ को जमीन से टच करने के चत्कर में इस पुटर आउट को बेलेंस हो जाता है जिसके इबलनन सीधा इक पेर से जाकर टकरा जाती है धूमधणाम की अबास तुरकर स्वन पीछे पलट कर देखता है तो इबलनन उल्टे मूँ धूरा चाटते हुए जमीन पर पड़ी जी बचा कुचा पेट्रॉल भी पीटर की गारी में खतम हो जाता है जिससे गारी च से चूटकर नीचे जाड़ियों में गिर जाता है और अब इबलनन उस अतौड़े को यहाँ वहाँ डूमने में लगी हुई है धूरा चाटने के बाद इबलनन को एक बात तो समझ में आ गई है इस्टंट बगेरा करना उसकी बस की बात नहीं है सौन दूर खड़े होकर एक पेड़ के पीछे चुपकर इबलनन को अतौड़ा ढूरते होगे देख रहा है अगर सौन गुली के स्कूटर के पास पहुंच जाए तो सौन उस स्कूटर से इबलनन को थोड़ी दूर ओल लेकर जा सकता है इबलनन दूसरी तरफ मूँ करकर हतौड़ा ढूनने में लगी हुई है मौका देखकर सौन वहाँ से सीधा स्कूटर की तरफ निकल लेता है सौन दीरे दीरे स्कूटर की तरफ जाता है सौन को समल कर स्कूटर उठाना होगा अगर थोड़ी सी भी पूपा की अवाज आ गई तो इबलनन सौन को पटक पटक कर मारेगी और यहां इबलनन को हतोड़ा दिख जाता है जैसा ही इबलनन हतोड़ा उठाने के लिए जाती है तब ही इबलनन को पीछे से कुछ आवाज आती है अरे ये तो स्वन ने स्कूटर चालू कर लिया है अब स्वन को जल्दी यहां से भागना होगा इसके बास Swan पीछे पलट कर देखता है तो ईवलनन गुस्से से उस क्यूर हतोड़ा फेक कर मारती है Swan हतोड़े को देख लेता है और बुल्ली के तरह स्कूटर में नीचे बैड़ जाता है स्कूटर में नीचे बैटने से Swan का बैलेंस बिगड़ जाता है और सौन सीजा ये पेर से जाता ठकराता है विचारे सौन का पेर स्कूटर में नीचे दब चुका है सौन जल्दी से अपना पेर स्कूटर से नीचे निकालने की कोशिस करता है लेकिन कोई फायदा नहीं इवलनन तो सौन के पास आ चुकी है सोन इवलनन का हतोड़ा देखकर इवलनन से कहता है बस ये मेरा पेर निकल जाए इवलनन उसके बाद मैं तुम्हारे साथ चलूँगा मुझे बस ये हतोड़ा मत मारना लेकिन इवलनन सोन की बाद नहीं मानती और सोन पर हमला कर दीती है इसके बाद इबलना निक हतोड़ा स्कूटर में भी मारती है जिससे स्वान और स्कूटर दूर जाकर गिरती है अब क्या होगा स्वान का और क्या बुल्ली गुल्ली को बचा पाएगा ये सब हम देखेंगे पार्टपूर में पार्टपूर देखने के लिए इस वीडियो को लाइक करें और चैनल पर ना है तो चैनल को सस्क्राइब करकर बेल आइकन को ओन करकि ओल नोटिफिकेशन पर सेट करना ना भूलें ये रहे पिछले वीडियो के कमेंट और अगर आपका इसमें नाम नहीं आया है तो इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में अपने नाम जरूर लिखे